नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो स्पेशल डे। दुनिया भर में आज विश्व Cancer दिवस मनाया जाता है। world Cancer day के जरिए दुनिया भर के लोगों को Cancer के प्रति जागरूक किया जाता है, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में लोगों को शुरुआत में पता नहीं चल पाता। लोगों को इस बीमारी के बारे में तब पता चलता है जब ये काफ़ी बढ़ जाती है। ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि बहुत से लोगों को Cancer के शुरुआती लक्षणों के बारे में पता ही नहीं होता। तो चलिए विश्व Cancer दिवस पर आपको बताते हैं Cancer से जुड़ी वो सभी चीज़ें जो आपको मालूम होना चाहिए।
विश्व Cancer दिवस सबसे पहले 1993 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में मनाया गया था। 1933 में Union for International Cancer Control द्वारा 4 February को विश्व Cancer दिवस मनाया गया था और इसकी स्थापना की गई थी। 1993 को UICC ने कुछ अन्य प्रमुख Cancer सोसाइटी के support, research institute, treatment centre और पेशेंट ग्रुप की सहायता से इसका आयोजन किया था। विश्व Cancer दिवस का क्या उद्देश्य है? हर साल विश्व Cancer दिवस 4 February को मनाया जाता है। UICC का प्राथमिक उद्देश्य Cancer पीड़ित व्यक्तियों की संख्या में कमी करना और इसके कारण होने वाली मृत्यु दर में कमी लाना है। साथ ही लोगों में Cancer के लक्षण को पहचान पाने के लिए प्रयास करना, उनमें जागरूकता बढ़ाना, लोगों को शिक्षित करना, सरकारी और गैर सरकारी संगठनों को दुनिया भर में इस बीमारी के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार करना है। Cancer ke lakshan. इसके लक्षण अलग-अलग प्रकार के Cancer पर आधारित होते हैं, जैसे ब्रेस्ट Cancer में गांठ होना, लंग्स और दिमाग में तेज दर्द होता है। लेकिन सबसे आम लक्षणों में गले में खराश, खाना निगलने में कठिनाई, शरीर पर मौजूद मस्सों या तिल का रंग और आकार बदलना, अचानक वजन का बढ़ना और कम होना, ज्यादा थकान, उल्टी, बार-बार बुखार और बीमार होना होता है। Cancer कितने प्रकार के होते हैं? लगभग 100 से ज्यादा प्रकार के Cancer होते हैं, लेकिन सबसे आम skin cancer, breast cancer, lung cancer, prostate cancer, colorectal cancer, bladder cancer, melanoma, lymphoma, kidney cancer और ल्यूकेमिया है। Cancer का इलाज। डॉक्टर Cancer की स्टेज, मरीज की बीमारियों का इतिहास और लक्षणों को देखकर इलाज करता है। आमतौर पर इसका इलाज सर्जरी, कीमोथेरेपी और रेडिएशन से किया जाता है। Cancer की सर्जरी कैसे होती है? इसमें डॉक्टर इन्फेक्टेड एरिया को शरीर से अलग कर देता है, जैसे ब्रेस्ट Cancer होने पर ब्रेस्ट को हटा दिया जाता है, प्रोस्टेट Cancer होने पर प्रोस्टेट ग्लैंड को निकाल दिया जाता है। सभी तरह के Cancer में सर्जरी की जरूरत नहीं होती, जैसे ब्लड Cancer को सिर्फ दवाइयों से ठीक किया जा सकता है।
कीमोथेरेपी से होता है Cancer खत्म। इसमें ड्रग्स या दवाइयों के जरिए Cancer को खत्म किया जाता है। कुछ कीमो में आईवी से ठीक किया जाता है, कुछ में आपको दवाई दी जाती है। ये दवाइयाँ पूरे शरीर में अपना असर दिखाती हैं और हर जगह फैले Cancer को खत्म करती हैं।
स्पेशल डे में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।